तो ये देखिए तस्वीर आपको मुंबई से दिखा रहे हैं। मशहूर उद्योगपति रतन टाटा का निधन और लोग पहुंच रहे हैं अंतिम विदाई देने के लिए। गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे और मुकेश अंबानी भी पहुंचे हुए हैं। ये सीधे लाइव तस्वीर आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। रतन टाटा का छियासी साल की उम्र में निधन हो गया और इससे पहले हमने आपको तस्वीर दिखाई जब गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, अंतिम विदाई देने के लिए मुकेश अंबानी पहुंचे हैं। श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, अंतिम विदाई देने के लिए आपको ये सीधे लाइव तस्वीर मुंबई से दिखा रहे हैं। तिरंगे में लपेटकर पार्थिव शरीर जो है नरीमन पॉइंट लाया गया है। शाम चार बजे तक अंतिम दर्शन कर सकेंगे। और फिलहाल जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं आप देखिए, ये सीधे मुंबई से तस्वीर दिखा रहे हैं जहां पर पहुंच रहे हैं लोग। नीता अंबानी आपको तस्वीरों में दिख रही हैं, मुकेश अंबानी तस्वीर में दिख रहे हैं जो कि श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, अंतिम विदाई देने के लिए पहुंचे हैं। बड़ी संख्या में बड़े कद्दावर नेता भी पहुंच रहे हैं। इससे पहले तस्वीर दिखाई थी आपको जहां पर गृह मंत्री अमित शाह अंतिम विदाई देने के लिए पहुंचे थे। मुंबई से फिलहाल जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं इसमें आप मुकेश अंबानी को देख पा रहे हैं, नीता अंबानी को देख पा रहे हैं। पूरा परिवार, अंबानी परिवार जो है पहुंचा है श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए, अंतिम विदाई रतन टाटा को देते हुए। तो मुंबई से आपको ये तस्वीर दिखा रहे हैं, आप देखिए बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं अंतिम विदाई देने के लिए। मशहूर उद्योगपति रतन टाटा का निधन हो गया। छियासी साल की उम्र में रतन टाटा ने अंतिम सांस ली और तमाम लोग पहुंच रहे हैं अंतिम विदाई देने के लिए। आप तस्वीर देखिए, मुकेश अंबानी, नीता अंबानी, पूरा अंबानी परिवार जो है पहुंचा रतन टाटा को अंतिम विदाई देने के लिए, श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए। तिरंगे में लपेट करके आप तस्वीर देख पा रहे हैं। पार्थिव जो शरीर है नरीमन पॉइंट लाया गया। शाम चार बजे तक का समय बताया जा रहा है जब तक लोग पहुंचेंगे अंतिम दर्शन करने के लिए। फिलहाल जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं मुंबई से आपको लाइव तस्वीर दिखा रहे हैं जहां पर बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं रतन टाटा को अंतिम विदाई देने के लिए। मुंबई से ये सीधे लाइव तस्वीर टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। तो पिछले कई दिनों से रतन टाटा की तबीयत बिगड़ी हुई थी, उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया और छियासी साल की उम्र में रतन टाटा ने अंतिम सांस ली। जैसी ये खबर सामने आई तो पूरे देश में शोक का माहौल देखने को मिल रहा है। जिसने भी ये खबर सुनी वो काफी ज्यादा दुखी। तमाम लोग जो है पहुंच रहे हैं रतन टाटा को अंतिम विदाई देने के लिए और सुबह से ही जो खबरें निकल करके।